Hello friend, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक से लेकर 20 तक के सभी तत्वों का नाम, उसके संकेत, उसकी परमाणु संख्या तथा परमाणु द्रव्यमान जानने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहला है hydrogen. Hydrogen का संकेत हो जाएगा एच। hydrogen का संकेत क्या हो जाएगा? एच। और hydrogen की परमाणु संख्या होती है एक। अब इसका परमाणु द्रव्यमान दरअसल होता है एक पॉइंट जीरो जीरो आठ, लेकिन हम लोग एक ही इसमें रखेंगे, ठीक। दूसरा है hiliyam. Hiliyam का संकेत हो जाएगा एच ई। hiliyam का संकेत एच ई और इसकी परमाणु संख्या दो होती है। और hiliyam का बोले परमाणु द्रव्यमान तो ये हो जाएगा चार। नेक्स्ट है हमारा lithium. Lithium का संकेत बोले तो एल आई होता है। Lithium का संकेत एल आई और इसकी परमाणु संख्या होती है तीन और इसका परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा छह पॉइंट नौ चार। नेक्स्ट है हमारा bereliyam. क्या है? bereliyam. तो bereliyam का क्या हो जाएगा संकेत? तो bereliyam का संकेत हो जाएगा बीई। उसके बाद bereliyam का हो जाएगा परमाणु संख्या चार और bereliyam का द्रव्यमान क्या हो जाएगा? तो इसका द्रव्यमान हो जाएगा नौ, ठीक। नेक्स्ट है हमारा boron. क्या है? boron. तो boron का क्या हो जाएगा संकेत? boron का हो जाएगा बी और boron का परमाणु संख्या हो जाएगा पाँच और इसका परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा दस पॉइंट आठ। नेक्स्ट है हमारा carbon. carbon का संकेत होता है सी और carbon की परमाणु संख्या छः और इसका परमाणु द्रव्यमान हो जाता है बारह। नेक्स्ट है हमारा nitrogen. तो nitrogen का संकेत हो जाएगा एन और इसकी परमाणु संख्या होती है सात और परमाणु द्रव्यमान कितना होता है तो चौदह। नेक्स्ट है हमारा oxigen. क्या है? oxigen. तो oxigen का संकेत होता है ओ। उसके बाद परमाणु संख्या होती है आठ और परमाणु द्रव्यमान होता है सोलह। आगे है हमारा फ्लोरीन। तो फ्लोरीन का संकेत क्या होता है? एफ और फ्लोरीन का परमाणु संख्या होता है नौ और फ्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान होता है उन्नीस। नेक्स्ट है हमारा नियॉन। नियॉन का क्या हो जाएगा संकेत? तो नियॉन का हो जाएगा एन ई, परमाणु संख्या इसका दस और परमाणु द्रव्यमान कितना हो जाएगा बीस पॉइंट एक। नेक्स्ट है हमारा sodium. तो sodium का संकेत हो जाएगा एन ए इसकी परमाणु संख्या होती है 11 और इसका परमाणु द्रव्यमान हो जाता है 23। नेक्स्ट है हमारा मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम का संकेत क्या हो जाएगा? तो Mg। उसके बाद इसकी परमाणु संख्या हो जाएगी 12 और परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा इसका 24.3। नेक्स्ट है हमारा एल्युमिनियम। एल्युमिनियम का संकेत होता है Al और एल्युमिनियम का अगर बोले परमाणु संख्या वो होती है 13 और एल्युमिनियम का परमाणु द्रव्यमान 27। नेक्स्ट है हमारा क्या हो जाएगा? सिलिकॉन। नेक्स्ट है सिलिकॉन। तो सिलिकॉन का संकेत होता है Si। इसकी परमाणु संख्या होती है 14 और इसका परमाणु द्रव्यमान कितना हो जाएगा? 28.1। अगला है हमारा फास्फोरस। क्या है? फास्फोरस। तो फास्फोरस का संकेत हो जाएगा P। इसकी परमाणु संख्या हो जाएगी 15 और इसका परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा 31। नेक्स्ट है हमारा सल्फर, जिसको हम लोग गंधक भी बोलते हैं। तो सल्फर का संकेत हो जाएगा S और इसकी परमाणु संख्या हो जाएगी 16 और इसका परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा 32.1। ठीक, नेक्स्ट है हमारा क्लोरीन। तो क्लोरीन का संकेत हो जाता है Cl और क्लोरीन की अगर बोले परमाणु संख्या तो वो होती है 17 और क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान कितना हो जाएगा? 35.5। अगर video अच्छी लग रही हो तो आप लोग अभी ही इस video को लाइक कर दें, क्योंकि इसी पर मैंने पिछले video बनाया था तो करीब 4 लाख लोगों ने इस video को देखा। तो I hope कि आप फिर से ये video बहुत लोग डिमांड कर रहे थे, इसलिए मैं इस video को लाया हूँ, तो आप लोग इसे भी ज़रूर प्यार दें। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। अगला है हमारा ऑर्गन। तो ऑर्गन का जो परमाणु सॉरी ऑर्गन का जो संकेत हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑर्गन का तो ए आर, और ऑर्गन का परमाणु संख्या क्या हो जाएगा? 18 और ऑर्गन का बोले तो परमाणु द्रव्यमान उनचालीस पॉइंट नौ। नेक्स्ट है हमारा पोटेशियम। पोटेशियम का हो जाएगा के संकेत, उसके बाद इसका हो जाएगा परमाणु संख्या 19 और परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा उनचालीस पॉइंट वन। नेक्स्ट है हमारा calcium. तो calcium का संकेत क्या हो जाएगा? सी ए, और calcium की परमाणु संख्या 20 और calcium का परमाणु द्रव्यमान चालीस पॉइंट वन।
तो इस तरीका से आज की इस video में हमने एक से 20 तक के सभी तत्वों का नाम, उसकी संकेत, उसका परमाणु संख्या और उसका द्रव्यमान हमने जाना। I hope कि आपको ये छोटा सा video अच्छा लगा होगा और इसी तरह का से और भी video देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।